हेलो दोस्तों, welcome to Toppers Village. दोस्तों आज हम Exercise 3.1 के जो बचे हुए क्वेश्चंस हैं ना, मतलब क्वेश्चन नंबर 4, 5, 6, 7, ये चार क्वेश्चंस आज हम करेंगे, ठीक है। लेकिन स्टार्ट करने से पहले हम ये देख लेते हैं कि कौन सी चीज़ें आज यहाँ पे ज़रूरत है उन चीज़ों की, वो देख लेते हैं पहले। तो थ्योरी के अंदर एक तो हमें ये कन्वर्जन याद होना चाहिए, radian equal to pi by one eighty into degree और degree equal to one eighty upon pi into radian, ठीक है, ये पता होना हमें ज़रूरी है। फिर आज के क्वेश्चन ज़्यादातर इसी के आसपास घूमेंगे, theta equal to L by R या फिर L equal to R theta. Main बात ये है कि यहाँ पे जो थीटा है, ये जो थीटा है ना, ये ये रेडियन में होना चाहिए। अगर डिग्री में पूछा जा रहा है ना, तो पहले हम इसको रेडियन में निकालेंगे इस फॉर्मूले की मदद से, और फिर बाद में हम ये जो कन्वर्जन वाला है ये फॉर्मूला लगा देंगे, ठीक है। तो आप ऐसा समझो कि आप आदत बनाओ एक रेडियन में एंगल्स को याद रखने की। यहाँ पर लिस्ट भी है, मैं कल मैंने बोला था कि ये लिस्ट आपको याद होनी चाहिए, तो कैसे न कैसे करके या तो आप एक बार ट्राई करो, याद कर लो सारी, या फिर धीरे धीरे अपने आप याद इसमें हो ही जाएगी चैप्टर में। लेकिन इन एंगल्स की जरूरत अब सबसे ज़्यादा है, डिग्री में एंगल्स कोई खास बात नहीं है अब। दोस्तों स्टार्ट करने से पहले मैं बता दूं कि मेरी कोशिश ये रहेगी कि किसी भी वीडियो के कमेंट बॉक्स में या फिर डिस्क्रिप्शन में ऊपर की ओर आपको कुछ Recommended Books मिलेगी जिनको आप फॉलो कर सकते हो। उन बुक्स को मैंने ऐसे लेवल वाइज डिस्ट्रीब्यूट किया है, तो आप इजी क्वेश्चन से लेके टफ क्वेश्चन की बुक्स तक आप फॉलो कर सकते हो। जब हम पढ़ाई कर ही रहे हैं तो फिर किसी कंसेप्ट के आसान क्वेश्चन या फिर टफ क्वेश्चन क्यों छोड़ें। तो दोस्तों क्वेश्चन नंबर 4 है, find the degree measure of the angle subtended at the centre of a circle of radius hundred centimetre by an arc of length twenty two centimetre. Pi की जगह में ये लेना है। तो ये जो फिर से वही बात होगी ना, आर्क वगैरह इनकी जरूरत पड़ेगी, तो आप एक सर्कल बनाओ। सबसे बेस्ट क्या है, पहले एक सर्कल बनाओ, फिर जो जो चीजें इसमें बोली जा रही है उनको लेबल करते चलो। यहाँ पर बोला है कि इसकी जो रेडियस है वो 100 है, 100 सेंटीमीटर, ठीक है। तो यहाँ पर इसकी रेडियस कितनी है, 100 centimetre, R equal to 100 centimetre. फिर क्या बोला है कि इसकी जो आर्क है उसकी लेंथ है 22 सेंटीमीटर। ये जो आर्क है ना, ये यहां से लेके यहां तक, ये कितना है, 22 सेंटीमीटर। तो ये आर्क की जो लेंथ होती है उसको हम एल से रिप्रेजेंट करते हैं। यहाँ पे ये समझो कि ये सेंटर कितना, सेंटर किस पर है, ओ पॉइंट पर है। हमें बताना है कि डिग्री मेजर बताना है, हमें ये वाला एंगल बताना है कि ये एंगल कितना है, ठीक है, थीटा। लेकिन ये हमें डिग्री में आंसर देना है। तो सबसे पहले मैं यहाँ पे थीटा इक्वल टू क्या फॉर्मूला लगाऊंगा, एल बाई are. यहाँ पर जो ये थीटा आएगा वो बाय डिफॉल्ट पहले रेडियन में आएगा। किस में आएगा वो, पहले रेडियन के अंदर, फिर रेडियन से हम इसको कन्वर्ट कर देंगे। तो पहले रेडियन में तो निकालो, तो थीटा इक्वल टू कितना आया? एल एल कितना है? ट्वेंटी टू बाय इन, इनकी यूनिट सेम होनी चाहिए सेंटीमीटर में ये भी सेंटीमीटर में तो कोई दिक्कत नहीं है। आर आर की जगह कितना है? हंड्रेड इतना हो गया। अब इसको सोल्व करो तो करो वरना रहने दो। इसको अभी फिलहाल रहने देते हैं लेकिन ये लिख दो कि ये किसके अंदर है? ये रेडियन के अंदर है। ठीक है यहाँ पर ये रेडियन के अंदर आया। अभी कैलकुलेशन इसने इसलिए नहीं करनी अभी कैलकुलेशन इसलिए नहीं करनी क्योंकि हमें कैलकुलेशन अभी और आगे करनी है तो वहां पर ये चीजें कट जाएगी। हमें आंसर किसके अंदर देना है? डिग्री के अंदर। तो डिग्री का फॉर्मूला क्या होता है? डिग्री है, देखो डिग्री है ना तो 180 ऊपर आएगा, नीचे पाई आएगा, और यहाँ पर किसमें आएगा? एंगल रेडियन के अंदर, जो हमें पहले से पता होगा। तो यहाँ पे 180 इन अपॉन पाई, पाई की जगह क्या ले लेता हूँ? क्वेश्चन में बोला है ट्वेंटी टू बाई सेवन ले लीजिए, मल्टीप्लाई बाय रेडियन के अंदर एंगल कितना आया था थीटा, ये रहा ट्वेंटी टू बाई हंड्रेड। इसलिए कैलकुलेशन नहीं कर रहा था क्योंकि यहाँ पे ट्वेंटी टू से ट्वेंटी टू कट जाएगा, फिर जीरो से जीरो कैंसिल हो गया, और कुछ यहाँ पे थोड़ा बहुत कैंसिल होगा वो बाद में देखेंगे। इसको करते हैं थोड़ा सिंप्लीफाई, सेवन आके ऊपर मल्टीप्लाई हो जाएगा एटीन से, तो यहाँ पर एटीन सेवन जा कितना हो गया वन ट्वेंटी सिक्स अपॉन नीचे की तरफ कितना है टेन। अभी ये पूरा का पूरा किसमें चल रहा है? ये डिग्री है ना, तो ये सब कुछ डिग्री में चल रहा है। और सिंप्लीफाई करते हैं, one twenty, one twenty six upon ten degree जो था इसको डिवाइड कर लेता हूँ, तो ये हो गया twelve point six degree. Point six से इसको अलग कर लेते हैं, यहाँ पर ये हो गया कितना ट्वेल्व डिग्री अलग और पॉइंट सिक्स है ना, तो इसको आप ऐसे लिख लो ना सिक्स बाई टेन, यहाँ पे सिक्स बाई टेन अलग रहने ही देते इसको, ये डिग्री के अंदर चल रहा है। ठीक है, पॉइंट सिक्स को मैंने सिक्स बाई टेन लिख लिया। अब ये डिग्री में है, फ्रैक्शन है, तो इसको आप किस में कन्वर्ट कर लो, मिनट के अंदर कन्वर्ट कर लो, क्योंकि पॉइंट वाली चीज़ नहीं आनी चाहिए ना, नॉर्मल सी बात है, डिग्री में है तो डिग्री से छोटी यूनिट भी तो होती है, तो पॉइंट में नहीं जाना हमें, डिग्री से छोटी यूनिट मिनट में चले जाएंगे। ट्वेल्व डिग्री, इसको सिक्स बाई टेन इंटू इसको मैं सिक्सटी से मल्टीप्लाई कर लेता हूँ, तो डिग्री किस में आ जाएगा, मिनट के अंदर। करते हैं इसको सोल्व, तो ट्वेल्व डिग्री प्लस यहाँ पे जीरो से जीरो कट गया, तो थर्टी सिक्स किस में आ गया, ये मिनट के अंदर आ गया। तो कुल मिला के हम बोल सकते हैं कि यहाँ पे जो एंगल बनेगा ना, ये वाला जो थीटा है वो कितना होगा, ट्वेल्व डिग्री थर्टी सिक्स मिनट्स के अंदर होगा। ठीक है, ये जो एंगल है आप रेडियन के अंदर बोलोगे तो रेडियन के अंदर ट्वेंटी टू बाई हंड्रेड ऐसा ही दिखेगा। ठीक है, इसके अलावा और कुछ नहीं दिखेगा। और अगर रेडियन में बोलना है, सॉरी, और अगर इसको आपको डिग्री में बोलना है तो थीटा इक्वल टू कितना होगा, साढ़े ये ट्वेल्व डिग्री और थर्टी सिक्स मिनट्स। आते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। देखो दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव में क्या बोला, in a circle of diameter forty centimetre. तो एक डायग्राम तो मैं बनाऊंगा ही बनाऊंगा, पहले एक बार क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। Length of a chord is twenty two centimetre, find the length of minor arc of the chord. ठीक है ठीक है, एक सर्कल है जिसका जो डायमीटर है वो है फोर्टी सेंटीमीटर, तो रेडियस कितनी हो जाएगी, ट्वेंटी सेंटीमीटर।
ठीक है, यहाँ पे ये कितना है, 20 सेंटीमीटर। अब बोला है कि length of a chord is 22। यहाँ पर कोई, अ, लेंथ है, कोई कॉर्ड है, तो कॉर्ड तो सीधी सीधी होगी, ए और बी यहाँ पे समझ लो, यहाँ पर ये वाला पॉइंट हम ओ मान लेते हैं, तो इसकी जो लेंथ है ये, ये लेंथ भी कितनी है, 20 है। इनको मैं कन्वर्ट कर दे, ऐसे ज्वाइन कर देता हूँ। अब पूछा क्या है इसमें, find the length of minor arc. हमें ये वाली लेंथ बतानी है। हमें क्या चाहिए, ए बी वाली जो आर्क है ना, इसकी लेंथ हमें चाहिए। अपना कंसेप्ट क्या है, ये रहेगा अपना कंसेप्ट। ये इसकी लेंथ क्या होती है, एल, तो L equal to R theta, ये अपना फॉर्मूला तो होता ही है, L equal to R theta, ये हमें चाहिए। तो देखो आर की जगह तो कितना रख दूंगा मैं, 20। अब रही बात थीटा की, थीटा भी हमें लाना पड़ेगा। थीटा कहाँ से लाऊंगा, तो सीधे से देखो थीटा बड़ा ही आसान है निकालना। ये कॉर्ड की लेंथ 20 है, ये रेडियस 20 है, इधर भी रेडियस 20 है, तो ये जो ट्रायंगल है ना, ट्रायंगल ओ ए बी, ये एक इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया। कैसा ट्रायंगल हो गया, इक्विलेटरल। तो यहाँ वाला जो थीटा है, ये जो थीटा, ये इक्विलेटरल ट्रायंगल हो गया, तो सारे एंगल ही 60 डिग्री हो गए। तो आप थीटा की जगह क्या लेके चलोगे, थीटा की जगह 60 डिग्री। लेकिन फिर से वही बात, यहाँ पे जो भी थीटा होगा वो एक्चुअली रेडियन के अंदर होगा। किसके अंदर होगा, रेडियन के अंदर। तो इस 60 डिग्री को, अभी डिग्री है ना, इसको रेडियन में कन्वर्ट करो, फिर यहाँ पे रखेंगे हम। तो थीटा इक्वल टू, ये डिग्री में है, रेडियन के लिए क्या होना चाहिए, थीटा इक्वल टू यहाँ पे पाई आ जाएगा और नीचे कितना आ जाएगा, 180। रेडियन में निकालना तो पाई ऊपर आ जाएगा और जो भी डिग्री में एंगल है वो यहाँ पर आ जाएगा। इसको कैलकुलेट करेंगे तो 3 से कट जाएगा, तो ये कितना आ गया, पाई बाय 3। अब ये रेडियन में हो गया। अब ये फॉर्मूला लगा देता हूं मैं। तो यहाँ पे जो माइनर आर्क है कौन, एल इक्वल टू फॉर्मूला क्या हो गया, आर थीटा। तो L equal to R, R मतलब कौन, रेडियस कितनी, 20 इंटू थीटा, थीटा क्या है, पाई बाई 3, तो यहाँ पे पाई बाई थ्री आ जाएगा। तो इसका टोटल आंसर क्या बन गया, 20 पाई बाई 3, ठीक है, ये इसका हो गया आंसर 20 पाई बाई 3। दोस्तों अब आते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पर। इसमें बोल रहा है इफ इन टू सर्कल्स, दो सर्कल्स है, arc of same length subtend angle 60 degree and 75 degree at the centre, find the ratio of radii. देखो लेंथ ऑफ आर्क यहाँ पे सेम है, एंगल अलग अलग है, एंगल अलग अलग है, तो यहाँ पर जो रेडियस है वो भी दोनों की अलग अलग है। तो एक ऐसा समझो कि एक छोटा सर्कल है, एक बड़ा सर्कल है, अलग अलग है तो कोई ना कोई छोटा होगा, कोई ना कोई बड़ा होगा। तो मैं डायग्राम में दो सर्कल बना लेता हूँ सिक्स्थ क्वेश्चन को समझने के लिए। एक छोटा सर्कल है और एक बड़ा सर्कल है। इसने बोला कि length of arc, length of arc equal to, length of arc क्या है, सेम है, क्या है, सेम है। मतलब जैसे कोई धागा लो, उसको यहां से लेके यहां तक रखो, तो वही धागा ऐसे इधर तो ऐसा होगा नहीं कि यहाँ पे बड़ा हो जाएगा वो धागा, वो यहाँ से लेके इतना ही रहेगा। अब इसका सेंटर इस आर्क के करीब है, तो यहाँ पे जो एंगल होगा वो थोड़ा बड़ा बन जाएगा, और यहाँ पर इसका सेंटर दूर है, तो दूर की तरफ अगर हमें एंगल सबटेंड करना है तो ऑटोमेटिकली एंगल जो है वो छोटा, ठीक है, छोटे बड़े का हम बाद में देखेंगे। आप तो यहाँ पे थीटा 1 लगाओ, यहाँ पे थीटा 2 लगाओ।
यहाँ पर और क्या बोला है, देखो थीटा वन बोला है सिक्सटी डिग्री, ठीक है, उल्टा सुल्टा ऐसे दे रखा है तो आप तो बस, ठीक है, ये बड़ा वाला डायग्राम इधर आता तो आप तो लिखते चलो। तो थीटा वन है वो सिक्सटी डिग्री और जो थीटा टू है वो है कितना, सेवेंटी फाइव डिग्री, ठीक है। एक्चुअली ये बड़ा सर्कल इधर आता है छोटा सर्कल इधर आता है, लेकिन वो तो डायग्राम बनाने की बात है, आप तो करते चलो, ऑटोमेटिकली इसकी रेडियस बड़ी आएगी और इसकी रेडियस छोटी आएगी। अच्छा, इसकी थीटा वन के साथ में जो रेडियस वो आर वन ही मानो, ऐसा नहीं थीटा वन के साथ are to या आर थ्री ऐसा अलग अलग मान रहे हो, ठीक है। इनका जो, जो लोअर सफिक्स है वो सेम होना चाहिए। थीटा टू के साथ में यहाँ पे are to मान लो इसकी रेडियस, इधर इसकी जो लेंथ ऑफ आर्क है ये एल है तो इसकी भी एल ही होगी। ये यहाँ पे दोनों सर्कल के अंदर सेम चीज है, लेंथ ऑफ आर्क दोनों के अंदर सेम है कितनी, एल। तो अगर मैं इधर की तरफ लेंथ ऑफ आर्क का फॉर्मूला लगाऊं, L equal to main formula तो आर थीटा ही होता है। तो दोस्तों इसके अंदर फॉर्मूला क्या होगा, पहले वाले सर्कल के अंदर L equal to R one theta one, ठीक है, यहाँ पर भी एल है, आर वन है, थीटा वन है, तो L equal to R one theta one. दूसरे में क्या होगा, यहाँ पर एल है तो एल आएगा, आर टू थीटा टू, ठीक है, आर, आर की जगह are to है, थीटा की जगह थीटा टू है, तो यहाँ पे are to theta two आ जाएगा। दोनों सिचुएशन के अंदर ये तो स्टैंडर्ड फॉर्मूला है, हमने इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग बात की तो ये दोनों फॉर्मूले है, दोनों के अंदर यहाँ पर भी एल है, यहाँ पर भी एल है, तो आप क्या बोलोगे कि भाई इन दोनों का एल एच एस सेम है तो आर एच एस भी सेम होगा। R one theta one equal to R two theta two. हमें रेशियो निकालना, हमें क्या चाहिए, रेशियो चाहिए। एक्चुअली हमें क्या चाहिए, R one ratio R two, हमें ये चीज चाहिए। तो आर वन ही क्यों, क्योंकि पहले जिस एंगल का जिक्र हो गया उसके करस्पॉन्डिंग जो, अ, रेडियस आएगी वो पहले आनी चाहिए, तो R one upon R two में चाहिए। यहाँ पर वैल्यूज रख देते हैं, ये आर वन थीटा वन कितना है सिक्सटी डिग्री, तो डिग्री वगैरह हटा दो। Are to कितना है, are to में चाहिए, थीटा टू कितना है सेवेंटी फाइव डिग्री, हमें चाहिए R one upon R two, तो ये जो are to है इसको इसके नीचे ले आओ और यहाँ पे सिक्सटी क्या कर रहा है इसको उधर भेज दो, तो R one upon R two equal to seventy five upon sixty, fifteen से कट हो जाएगा ये आराम से, तो ये फाइव बाई कितना आ जाएगा, फोर आ जाएगा। इसका मतलब जो हम चाहते हैं R one ratio R two वो कितना आ गया, फाइव बाई फोर मतलब फाइव रेशियो फोर आ गया, ठीक है। आसान चीज़ है, डायग्राम बना लिया करो, ठीक है, आसान रहेगी सारी चीज़। आप बस पहले डायग्राम बना लो, अगर सर्कल का नाम भी आ गया ना तो एक डायग्राम बनाओ फिर समझो उसको। दोस्तों अब देखते हैं सेवंथ क्वेश्चन Exercise 3.1 का। Find the angle in the radian through which a pendulum swings if its length is 75 centimetre and the tip, यहाँ पे जो, अ, लेंथ है वो 75 सेंटीमीटर है, मैंने कुछ केसेस बना लिए यहाँ पर, और बोला कि जो टिप है ना, describe an arc of length 10 centimetre, 15 centimetre, 21 centimetre, ठीक है, जैसे ये आर्क ऑफ लेंथ बढ़ती चली जा रही है, तो पहले यहाँ पर जो एल था ना, ये यहाँ से लेके यहाँ तक, ये एल की लेंथ कितनी थी 10, सेंटीमीटर। फिर थोड़ी सी बढ़ गई, यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो एल की लेंथ है वो कितनी हो गई, 15 हो गई। फिर और बढ़ गई, और ज़्यादा इसमें फ्लक्चुएशन होने लग गया, तो एल की वैल्यू यहाँ पर कितनी होगी, 21 हो गई, ठीक है। इन तीनों केसेस के अंदर रेडियस सेम है, इन सब के अंदर रेडियस कितनी है, आर इक्वल टू 75 सेंटीमीटर। तो बताना क्या है हमें, हमें एंगल चाहिए। हमें क्या चाहिए, तीनों केसेस के अंदर एंगल चाहिए, और वो भी किसमें चाहिए हमें, रेडियन के अंदर। तो इस बार तो आसान है, ये काफी आसान क्वेश्चन हो गया। थीटा का फॉर्मूला क्या होता है, एल बाई आर. यहाँ पे बाई डिफॉल्ट ये किसमें आता है, रेडियन में ही आता है, और हमें रेडियन में ही निकालना, डिग्री में कन्वर्ट करने की जरूरत नहीं है। तो एल अपॉन आर यहाँ पे क्या आ जाएगा, ten upon seventy five, ten upon seventy five. इसको थोड़ा बहुत कट कर लो, तो 5 से कट करेंगे तो टू बाई यहाँ पे कितना आ जाएगा, 15 आ जाएगा। अब यहाँ पे इसको कैलकुलेट करने की जरूरत हमें नहीं है, यहाँ पे एक रियल नंबर की तरह आ गया टू बाई फिफ्टीन, यही रेडियन के अंदर आ जाएगा। यहाँ पर हमें ये, ये थीटा चाहिए, यहाँ पर ये थीटा चाहिए, तो थीटा इक्वल टू यहाँ पर भी क्या आ जाएगा, एल बाई आर. एल की लेंथ कितनी है, 15, आर, आर की लेंथ कितनी है यहाँ पे, अ, मतलब रेडियस कितनी है, 75, तो 75, 15 से कट करेंगे तो वन बाई फाइव यहाँ पे एंगल आ जाएगा रेडियन के अंदर। यहाँ पे सी लगाओ तो लगाओ, वरना रहने दो। फिर थर्ड केस के अंदर, लास्ट केस के अंदर थीटा क्या आ जाएगा, L by R, length of R कितना है, 21, रेडियस कितनी है यहाँ पे, 75, तो यहाँ पे 75 आ जाएगा। किससे कट हो सकता है, ये 3 से कट हो सकता है, तो यहाँ पर ऊपर की तरफ 7 है ना, 3 से कट करेंगे तो ऊपर की तरफ 7 आ जाएगा, नीचे कट करेंगे तो 25 आ जाएगा। तो यही कहानी थी आज की अपनी इस Exercise 3.1 की। अब मिलते हैं अगले क्लास के अंदर, अगले वीडियो के अंदर। अगला वीडियो जो है बड़ा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि उसके अंदर बहुत सारे तो फॉर्मूले आने वाले हैं और बहुत सारे नए कंसेप्ट आने वाले हैं, तो उसको प्लीज जरूर देखना आप। तो मिलते हैं दोस्तों, थैंक यू वेरी मच।